हेलो दोस्तों आज हाइदराबाद की रेस है 18 सेफ्टेमर 2013 टोटल साथ रेसे हैं और कल पूने और हाइदराबाद बहुत ही बेकार सा गया मतलब कुछ समझ भी नहीं कि क्या हो रहाता है और पूने तो एक भी नहीं आया मतलब बिल्कुल ही बेकार सा लगा कि रेसिंग बिल् प्रॉबलम होता है तो हुआ है मैं भी खुद लॉस में हूँ और मैं कोई भाणा नहीं बना रहा हूँ कि मैं बहुत प्रॉफिट में हो गया मैक्षिमल लोग लॉस है मैं भी लॉस हूं अई होप आज अच्छा बार बहुत ही एक सोच समझ की वीडियो बनाया है कि आज ऐ बोड़े ऐसे हैं आज तो नहीं हारने चाहिए अब चोरी होगी कल जैसे अक्षे ने क्या कल सबसे बड़ा गड़वर अक्षे ही नहीं करवाय था है द्रावाद मेरा वह मिस्स मार्वलस अगर आपने रन देखा होगा कहां क्या बाश्यात सी राइडिंग किये थे अक्षे न तो चली बात करते हैं कल के आज की फार्स्टेस दा रेड़ सर्प्राइज प्लेट डिविजन वान बारव समयटे के रिए से मेड़न और स्ट्री रोल ओल्ली वन थर्टी को नो गोड़े हैं जैस दो गोड़े में लग रही है एक होस्ट नमबर एट बोल्ट ब्यूटी पी इच्वे और एक घोड़ा है होस्ट नमबर टू फाइनल जज्जमेंट जोकी पीजित कुमार अब दो नमबर का एक बार रन देखना और और उड्स को देखना उसके बाद वेटिंग करना ऐसे ही मत कर लेना मैंने जितना रन देखा है तो नमबर लास्ट रेम बहुत ही सु अब ही इक्विब्मेंट्स चेंज कर रहे हैं ध्यान रखना यह घोड़ा बनता है बिल्कुल मतलब लगया देश्मुका पीजित कुमार बिल्कुल ट्राइक करता है और ट्राग भी अच्छा जा रहा है भाव क्या आएगा यह देखकर ही बेटिंग करना अगर तीन चार र रखना ऐसा नहीं कि आप छोड़ दो आर नूमर भी पसंद है लेकिन यह लाइट फ्रेम पी लिए है चार्शो की नीचे तो थोड़ा सा तंसन हो रहा है लेकिन पसंद है देखेंगे बाग कि दो पर नज़र रखना क्या भाव कुलता है अब बात करता है सेकंड रेस तो र कि आड़ गोड़े हैं मुझे सिंगली गुड़ा पसंद है होस्ट नमबर त्री मानिंग मेश चकी शुरज नार्डू पर इन फेवरेड़ी को लिगा जीतना चाहिए लास्टेम एकवार जंप लेके आया था अभी गेट प्रक्रिश दिया हुआ है तो बिलकुल बनता है इ आड़ गोड़े हैं तो फेवरेड़ को लेकर प्रावड मेरी नो डाउट लेकिन मुझे तो बिलकुल समझ में आनी जाए कि जीते का यह हार जाएगा जीते का तो अच्छी बात है लेकिन इसके उपर चांक्स लेना बेकार सा है मैं इसके उपर नहीं जाने वाला कि कि खुझ गड़बर ना करें यहां पर मुझे दो गुड़े पसंद है एक होस्ट नमबर थ्री गार्नेट जोकि सोनु कुमार और गोड़ा पसंद है होस्ट नमबर फोर हाई रिवार्ड जोकि आरेज जोधा मुझे तीन नमबर बेटर लग रहा है क्यूंकि लास्ट है मैं ने तीन को डेवेश प्लेश दिया था लेकिन घोड़ा आया है नहीं था है कि शाइद ही लोग भाव में चलाएंगे अच बिगोड़ में मुझे प्लेश सेफ लग रही है थर्ट रेस होस्ट नमबर त्री गार्नेट जोकि सोनु कुमार और इच्वेव इन प्लेश इन जर अब बात करते हैं फोर्थ रेस तम मैंदक प्लेट पारसमिटे की रेस से होस्ट्रेट 2245 क्लास 4 की 3 15 को 11 गोड़े हैं यह मेरा फार्स डेवेस्ट विन है अब रेस वाहियाद ना हो तो गोड़ा तो हारने वाला है नहीं अगर चोरी हो गई तो हो गई यहाँ पर मेरी चाहिए होस्ट नमबर वन क्लासिकल म्योजिक जोकी ए इमरान खान पर इन प्लेश यह गोड़ा जीतना ही चाहिए दो तीन रन हो चुके हैं इस सीजन और एच पर हैंडिकेपिंग यही घोड़ा जीतना चाहिए और बाकी रेस क्या होगी बोग किसी को नहीं पता लेकिन अगर आप देखोगे 140 रेस में 12 में पीन आटूबो के साथ हा रहा था नोटेबल सेकेंड लगा था उसी रेस में 140 रेस में तीन नमबरी भाग रहा था थड़ हुआ था अक्षे कुमार उसी जला रहा था अभी शिवांस बैठा है अलाउंस लेके लेकिन यह घोड़ा लाइट फ्रेम पिली है मतलब 400 किलो की नीचे तो थोड़ा सा कंसान है लेकिन हैंडिकेपिंग के एक नमबर नहीं आना चाहिए अब रेसिंग क्या होगे पता नहीं तो मैं दो खोड़े लेके चल रहा हूं अब ध्यान से खेलना और त्रेस हॉस नमबर रान क्लासिकल मेजिक यह मेरा डेवेस्ट है और उसी के साथ भागा हुआ तीन नमबर है और तीन नमबर अभी एक्क्विमेंट शेंज कर रहे हैं इसका लास्ट दोनों रन इग्नोर करो 31 जु ऐसनी है तो अभी उफसेट कर सकता है या तो प्लेस में बड़ी वफोड़ेश को लेगाली तो प्लेस में घुछ सकता है तो यह कोड़े मुझे पसंद है इनी ब्रेश में रेस होनी चाहिए अगर एक को मारेगा तो त्या ही मारेगा क्योंकि थोड़ा सा वेट का अडवांटेज है उस 140 रेस के इसाब से फिर वे मैं अपना डेवेश्टी लिए की चलूँगा फोर्थ रेस होस नमबर वन क्लासिकल म्यूजिक जोकि एमरान खान पर विंप्लेस और होस नमबर त्री सेंट अमिलियन जोकि शिवान्स पर प्लेस अब बात करते हैं फिफ्ट रेस दप्लेस हाइदरावाद रेस डट कॉम कॉप 1400 मिटा रेस और सेटे 2245 क्लास पूर की 350 कोई रेस है नौ घोड़े हैं सेकेंड डेवेस्ट प्योर गुड़ बैट मतलब अब जो हो सो हो लेकिन हारना नहीं चाहिए फिफ्ट रेस हास नूमबर फोर गोल्डेन गेजल जोकि अक्षर कुमार फोर विन यह गोड़ा कल जीतना ही चाहिए देखो गोड़ा एनरे डवल पार के बहुत ही अच्छा गोड़ा है और उसके बीछे दो वर भागा हुआ है और लास्ट टाइम बहुत हैविली बैक्डाउन हुआ था मतलब पंटर ने क्या बेटिंग किया था गोड़े को पर या पता नहीं अक्षे के उपर लेकिन माल दो बहुत जवर्दस लगाता इस है इसके पूर अल्मॉस्ट आ गया था लगा थोड़ा सा ड्रॉप बारा नंबर का है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ अक्षे को लेकिन आज अक्षे का दिन है और अक्षे ही मनता है तो फेफ्ट रेस होस्ट अबर फोर गोल्डन गेजल जोकी एक अक्षे कुमार फॉर प्लेश मिले तो देख लेना मैं तो इनके साथ जाओगा अब बतकरते हैं दरानी रुद्रमा देवी कप फोर्टेन अटमिटर मिटर रेस से होस्टेटर फोर्टे डू सिस्टिवाइब क्लास्त्री की फोर ट्वंटिफाइब को कि दस गोड़े हैं चार नंबर जीतना चाहिए लेकिन पता नहीं लास्ट ट्रेंड के जब से चार नंबर को कोई नहीं पीठना चाहिए मेरा यह मानना है लेकिन देखते हैं यार क्या करता है अक्षे कुमार प्लेस और यह घुड़ा मुझे प्लेस में पसंद है अगर अप्षड में घुशेगा तो प्लेस आ सकती है होस्ट नमबर सिक्स प्रिंसेज डाका जोकी अवैशिंग प्लेस यह मोटे भाव में दो तीन के भाव में प्लेस घुश सकता है इसका लास्ट टन को इग्नोर करने लेना यह घुड़ा प्लेस में पसंद है शिक्ट रेस होस्ट नमबर फोर स्ट्रास जोक्य अक्षे कुमा प्लेस और होस्ट नमबर सिक्स प्रिंसेज डाका जोकि अवैशिंग प्लेस अब बात करते हैं सेवन्त रेस लास्ट रेस दर नीजाम सागर प्लेट शिस्टीन अंडर मिटर रेस से होस्ट टर ट्वंटी टुफुटी फुटी फैप क्लास पूर की पाच बजे यहां पर द देखोगे यह सब एक ही रेस में भागे हुए हैं 155 रेस में थर्ड लगा था यह और मतलब मिक्शियम गोड़े अमाल फिटा नहां 155 रेस में पांच बाल लगा है यह 175 में साथवा लगा है और साथ नंबर जीता हुआ था 175 रेस में और सकर पंच 175 रेस में सेकंड लगा है और मॉसर 175 रेस में चौत्वा लगा है तो दो नंबर का थोड़ा सा उस इंसिडेंट को पढ़ना कि एक्चुली गोड़ा आया क्यों नहीं था गोड़ा इसलिए नहीं आयता है कि गोड़े को इंस्ट्रेक्शन था कि मतलब फोर्त या फिप पोजिशन में बैठे लेकिन जौकी ने उसको मतलब कर नहीं पाया कि गोड़े पीछे थे तो उस पोजिशन में बैठ नहीं पाया और गोड़ा उस दिल थड़ हुआ था तो अभी अक्षे कुमार को बिठा हुआ है और अक्षे कुमार खुट ट्राग में काम दे के रखा है तो उस रन के हिसाब से दो नंबर आज नहीं हारना चाहिए मैं प्लेश पर स्योर हूं सेवन्त रेस होस नंबर टू मास्टर टॉच जाक्षे कुमार फोर इंप्लेस मुझे अक्षे का ट्रेवल दिख रहा है आज या तो तीन लेके जाएगा या तो दो तो शियोर देगा बाकी रेसिंग तो रेसिंग होगी सेवन्त रेस होस नंबर टू मास्टर टॉच जाक्षे कुमार फोर इंप्लेस यह मेरा लास्ट डेवेस्ट प्रेस है अई होप समल कर खेलिए मुझे शिक्स सेवन्त अक्षे लग र प्रेस होस नंबर वन क्लासिकल मेजिक और फिफ्ट्रेस होस नंबर फोर गोल्डेन गेजल मैं बहुत कंफिडेंट हूं यह दो गोड़े जीतेंगे और चार में एक को कोई मारेगा तो क्या ही मारेगा सेंटेमेलियन क्योंकि उसी के साथ भागा हुआ है और वेड का अच्छा जाए फिर मिलते हैं कल के देली की रेस में आज करेत रही है बाई